देखो भाईया मैं ऐसी बात बताऊं कि ने तो मैं कोई जोती सी हूँ और ने कोई भविश बगता हूँ लेकिन मैं तो सिर्फ अनुभाव और अनुमान से कह सकता हूँ देखो बुरानी मानना कारणी ये कि आप तुलना की द्रश्टी से अगर कहते हो तो अनुमान तो मेरा 90 से अधिक याने नन्य अनुप्रजिशत मोधी सरकार बनने का योग बन रहा है अब क्यों बन रहा है कि बुवा आदमी गुजरात का मुख्य मंत्री रहा हुआ और उससे तुजरुबाए उसका उमर और अनुभव है अब आप राहुल जी की बात करते हो बार बार तो से दोस्ट भी इस दुनिया में है जो बारतवर्ष में ज्यादा है जो एक रेल मंत्री बनाया जो वो क्या नाम लालू प्रसाद यादा जो गायों का चारा खा गया जो अभी विचारा जेल के सलाखों में सड़ रहा है अब वो हिंदू संस्रित का होते हो भी जब गोमाता क और विचारा खा सकता है तो ऐसे नेताओं को देश में चुन करके या उनको लाकर के तो क्या देश को पतन में ले जाना डूबाना है क्या नाराज मत हो ना निन लालू प्रसाद मेरा कोई दोश्मन नहीं पर है तो हिंदू संस्कृति का है भारतवासी है तो उसको रेल मंत कि मішा मेर मेर पर जिरा हूं। इसलिए मुझे ऐसे सब्सक्राइव सवाल था करून है। आप म advisy के भें नहीं हो था। भें फेंगया मुसे गुजए की होगा दर्म था सब करने नीदा नौद और नीदी को था यह नितिध्या भप पर आउपा ही कहूंगा कि जो मोधी सरकार को नी चाहेगा मोधी को बोट नहीं देगा तो वो समझो अपने आप पेरों पे कुलाडी मार रहा है इसलिए मैं सभी भारतवासियों से सभी राजजोर दिले के लोगों को इन्याजोर के करबदन निवेदन और प्रातना करता हूं कि आप मोध सभी सरकार को ही लाओगे कम से कम इसको दसाल का चांस तो दो यार जबकि वो मनमोहन सिंग जैसे कोई अपने पिता जी का पट्टा हो जो तस साल तक बैठा रहा हम प्रधान मंत्री के पद पर उसने देश को कोई डबलप नहीं किया नाराज मत मोधोना हाला कि मैं पर मैं कह बता हूं कि वो खाली सौनी आजी के बल बुचे पर वो बैठा रहा और खाली चुपचा बैठा रहा लेकिन कुछ देश का उसने भला नहीं किया मेरे द्रश्टिकोन में तो अब फिर भी मुझे मुझे लग रहा है कि अगर यह पांक साल यह रह गया यह मोधी सरकार तो द आज जिले में फूरे देश में किसी परकार का एनांस करोगे कि मोधी ही रहे है ज़्यादा नहीं तो कम स differentiriel 5 साल तो उसको चांस तो मेरी प्राफना अगर आपको अच्छा लगे तो उसको पुना जयताना पर 5 दो हूं का तो उसको और श्का मुझ kulay